नमस्कार साथियों, Infusion Notes की यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों वीकली करंट अफेयर्स राजस्थान का। इस सेशन के अंदर साथियों 28 जनवरी से लेकर 3 फरवरी तक जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं Rajasthan Current Affairs के, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सेशन आपको पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। तो शुरुआत करेंगे साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारतीय सौर ऊर्जा निगम ने MRS green energy private limited व शिवा कॉरपोरेशन इंडिया की सहायक कंपनी से सोलर प्लांट लगाने का अनुबंध किया है। यह प्रदेश में कहां पर लगेगा, इसे इंपॉर्टेंट कर लेना। और आगामी प्रतियोगिता परीक्षा जो साथियों 2024 के अंदर राजस्थान के अंदर होनी है, उनमें साथियों यह क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। आंसर रहेगा साथियों इसका बीकानेर में। कहां पर लगाया जाएगा? बीकानेर में। और कितने मेगावाट का रहेगा ये आपसे पूछा जाएगा। तो साथियों अपने को याद रखना है ये 100 मेगावाट का रहने वाला है। कितनी मेगावाट का रहने वाला है? तो आंसर हो जाएगा 100 मेगावाट का यह होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाएगा आपसे। अगले क्वेश्चन पर बात करें। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने 15 फरवरी 2024 से 24 से किस योग क्रिया को सरकारी स्कूलों में प्रार्थना के समय करवाने की घोषणा की है? तो आंसर रहेगा साथियों सूर्य जो नमस्कार है वो अपने राजस्थान के जितने भी सरकारी स्कूल हैं उनके अंदर साथियों 15 फरवरी से शुरू हो जाएगा। 15 फरवरी खास क्यों है? क्योंकि साथियों इस दिन सूर्य सप्तमी है, उससे इसकी शुरुआत है जो की जा रही है। ये भी अपने को थोड़ा याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारत सरकार के पेटेंट कार्यालय ने fingerprint analysis instrument for forensic purpose नामक उपकरण के लिए किसे पेटेंट प्रदान किया है? तो साथियों जो महिपाल सांखला जी हैं इनको यह पेटेंट है जो प्रदान किया गया है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि ये महिपाल सांखला जी हैं, इनका संबंध किससे है? जिले से है। तो आंसर रह जाएगा साथियों आपका उदयपुर से है। आंसर क्या होगा आपका? इनका संबंध है ये उदयपुर से। और मोहाली के अंदर साथियों जो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है उसके अंदर ये कार्यरत हैं। ये भी थोड़ा अपने को याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर बात करें तो अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि प्रदेश के किस जिले को नवाचार मिशन सी के लिए राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया गया है? प्रदेश के किस जिले को नवाचार मिशन सी के लिए राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया गया है? तो आंसर रहेगा आपका साथियों झुंझुनू को है जो राष्ट्रीय स्तर पर है जो सम्मानित किया गया है। स्कोच अवार्ड है जो प्रदान किया गया है। ये थोड़ा अपने को याद रखना है। क्या प्रदान किया गया है? स्कोच अवार्ड है जो प्रदान किया गया है, ये अपने को याद रखना है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि RPSC के सदस्य बाबूलाल कटारा को किस अनुच्छेद की शक्ति का प्रयोग करते हुए निलंबित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चर्चा में है तो साथियों बेसिक सी बात है कि यहाँ से करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है बन सकता है और आपसे पूछा भी जा सकता है। आपसे पूछा गया है कि RPSC के सदस्य RPSC के सदस्य बाबूलाल कटारा को किस अनुच्छेद की शक्ति का प्रयोग करते हुए निलंबित किया गया है? तो आंसर रहेगा अनुच्छेद 317 की जो शक्ति है उसका प्रयोग करते हुए निलंबित किया गया है। 317 दो के तहत जो भी शक्ति है उसका प्रयोग कर इनको निलंबित किया गया है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स में राजस्थान की बास्केटबॉल टीम ने कौन सा पदक अपने नाम किया? आपसे पूछा गया है कि राजस्थान की जो बास्केटबॉल टीम है उसने कौन सा पदक जीता? तो आंसर हो जाएगा साथियों रजत पदक अपने राजस्थान की टीम ने हासिल किया है। किससे फाइनल मुकाबला था? तो तमिलनाडु से था साथियों, बहुत ही करीबी मुकाबला था, सिर्फ एक पॉइंट के अंतर से अपनी टीम है जो रजत पदक जीत पाई, यानी दोनों के बीच काफी कड़ा मुकाबला था, छियासी पिचासी का है जो स्कोर रहा था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कर्नाटक में आयोजित सड़सठवीं राष्ट्रीय कबड्डी प्रतियोगिता में अंडर उन्नीस में छात्र व छात्रा की टीम ने कौन सा पदक जीता, यानी बालक व बालिकाओं की टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक है जीता है। ये थोड़ा अपने को याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि कर्नाटक में आयोजित सड़सठवीं राष्ट्रीय कबड्डी प्रतियोगिता के अंदर अंडर उन्नीस की जो कैटेगरी है उसके अंदर बालक व बालिकाओं बालक व बालिका की टीम ने कौन सा पदक जीता? तो कांस्य पदक जीता। जो बालक टीम है उसकी कप्तानी साथियों कौन कर रहे थे? रोहित। और छात्र वर्ग की कप्तानी किसने की? छात्र वर्ग है जो साथियों किसने दिल्ली से हारकर कांस्य पदक जीता, और जो छात्रा वर्ग थी उसकी कप्तानी साथियों की थी नेहा सैनी ने। ये थोड़ा अपने को याद रखना है, पूछा जा सकता है। हाल ही में प्रदेश के किस जिले की जिला प्रमुख हर्षनी कुलहरी को दिल्ली में सम्मानित किया गया? ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि हाल ही में प्रदेश के किस जिले की जो जिला प्रमुख हैं हर्षनी कुलहरी, इनको साथियों दिल्ली के अंदर सम्मानित किया गया। तो साथियों ये झुंझुनू के अंदर जिला प्रमुख हैं, इनको साथियों सम्मानित किया गया था। गणतंत्र दिवस के ऊपर साथियों केंद्र सरकार के द्वारा है जो इनको सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में पर्वतारोही राकेश बिश्नोई ने अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो पर 510 फीट का तिरंगा फहराया है, इनका संबंध किस जिले से है? तो इनका संबंध साथियों रहेगा डूंगरपुर से। इनका संबंध कहाँ से रहेगा? इनका जो संबंध रहेगा वो डूंगरपुर जिले से रहेगा। हाल ही में पर्वतारोही राकेश बिश्नोई ने अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो पर 510 फीट का तिरंगा फहराया है, इनका संबंध किस जिले से है? तो इनका संबंध रहेगा साथियों डूंगरपुर से।
चौदहवें राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर केंद्रीय चुनाव आयोग की ओर से किस समाचार पत्र को नेशनल मीडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये इंपॉर्टेंट कर लेना और आपसे पूछा भी जा सकता है साथियों। आपसे पूछा गया है कि चौदहवें राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर केंद्रीय चुनाव आयोग की ओर से किस समाचार पत्र को नेशनल मीडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो साथियों, जो अपने राजस्थान पत्रिका है उसको सम्मानित किया गया। किसको? राजस्थान पत्रिका को साथियों निष्पक्ष कवरेज व जागरूकता फैलाने के लिए यह पुरस्कार है जो प्रदान किया गया। अब आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करें तो साथियों अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि प्रदेश में सोलर एनर्जी का, सोलर एनर्जी उत्पादन को बढ़ावा देकर, सोलर एनर्जी उत्पादन को बढ़ावा देकर किसानों को दिन में बिजली सप्लाई करने के लिए प्रदेश किस राज्य का मॉडल अपनाएगा? तो साथियों अभी इस प्रकार ये चल रहा है और सरकार है जो लगातार महाराष्ट्र सरकार से बात करी है और वहां पर जाकर साथियों जो अपने ऊर्जा विभाग के अधिकारी हैं वो महाराष्ट्र जाएंगे और वहां पर जो मॉडल चल रहा है उसका अनुसरण करेंगे और उसके बाद अपने राजस्थान के अंदर उसको लागू है जो किया जा सकता है। पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना के लिए राजस्थान और किस राज्य के बीच में समझौता हुआ है? ये तो साथियों अपने लगातार ही पढ़ रहे हैं। आपसे पूछा है कि पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना के लिए राजस्थान और किस राज्य के बीच समझौता हुआ है? तो आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच साथियों क्या हुआ है? समझौता हुआ है। राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में समझौता हुआ है। अब इस परियोजना को केंद्र की नदी जोड़ो परियोजना में शामिल किया गया है। यह प्रोजेक्ट अब पार्वती कालीसिंध चंबल पूर्वी राजस्थान नहर लिंक योजना के रूप में आकार लेगा और इसके अंदर साथियों जो 90% वहन है जो केंद्र सरकार करेगी, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है रहने वाला है। 90% केंद्र सरकार वहन करेगी और राजस्थान के 13 जिलों को इससे क्या होगा साथियों? फायदा। क्या होगा? राजस्थान के 13 जिलों को इसको 13 जिले हैं उनको फायदा होगा, ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में ओम की आकृति वाला शिव मंदिर व आश्रम कहाँ बनकर तैयार हुआ है? तो आंसर रहेगा साथियों पाली के अंदर। हाल ही में ओम की आकृति वाला शिव मंदिर व आश्रम कहाँ पर बनकर तैयार हो गया? तो आंसर रहेगा पाली के अंदर इसको तैयार किया गया है। 250 एकड़ में इसको तैयार किया गया है। पाली के अंदर इसको तैयार किया गया है और 250 एकड़ के अंदर इसको तैयार किया गया है। आगे है राजसिको का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो आंसर रहेगा अजिताभ शर्मा को। इस प्रकार का क्वेश्चन साथियों पूछ लिया जाता है कई बार।
उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण 2021-22 में कुल नामांकन के मामले में राजस्थान कौन से स्थान पर है? तो आंसर रहेगा साथियों राजस्थान छठे स्थान पर है। आपसे पूछा है कि उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण 2021-22 के नामांकन के मामले में राजस्थान है जो कौन से स्थान पर है, यानी उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण 2021-22 की जो रिपोर्ट आई है उसके अंदर कुल नामांकन के मामले में राजस्थान है जो साथियों छठे स्थान पर है और उसका जो आंकड़ा है वो उनतीस पॉइंट छब्बीस पॉइंट नवासी लाख है, करीब करीब कितना है, छब्बीस पॉइंट नवासी लाख है। प्रथम स्थान पर साथियों उत्तर प्रदेश है। आगे बढ़ें तो अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि चेन्नई में चल रहे खेलो इंडिया गेम्स के अंदर प्रदेश के तैराक अभिनंदन खंडेलवाल ने कौन सा पदक जीता? तो कांस्य पदक। चेन्नई में आयोजित साथियों खेलो इंडिया गेम्स हैं उसके अंदर प्रदेश के जो तैराक हैं कौन है? अभिनंदन खंडेलवाल जी, इन्होंने कांस्य पदक जीता है 200 मीटर के अंदर। ये थोड़ा अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित वीर गाथा थ्री के अंतर्गत देश के टॉप 100 बच्चों के चयन हेतु केंद्रीय शिक्षा मंत्री व रक्षा मंत्री के द्वारा प्रदेश से किन्हें सम्मानित किया गया? तो आंसर रहेगा अभिना दास व अयमान को। किसको सम्मानित किया गया साथियों? अभिना दास को और अयमान को। और जो अभिना दास है साथियों वो कहाँ की हैं? वो जोधपुर की हैं और ये अयमान है ये साथियों जयपुर के रहने वाले हैं। इसे भी आप इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि प्रदेश के किस विश्वविद्यालय में बन रहे संविधान पार्क में 40 फीट ऊंचे संगमरमर के स्तंभ पर संविधान की है जो प्रस्तावना लिखी जाएगी? तो कृषि विश्वविद्यालय जो जोधपुर है उसके अंदर साथियों संविधान की प्रस्तावना है जो लिखी जाएगी, ये थोड़ा अपने को याद रखना है। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में उदयपुर का देश में कौन सा स्थान है? तो साथियों उदयपुर देश के अंदर तो है तीसरे स्थान पर है, अपने राजस्थान के अंदर ये प्रथम स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? राजस्थान के अंदर साथियों उदयपुर है जो प्रथम स्थान पर है, ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भिक्षावृत्ति मुक्त भारत का लक्ष्य पूरा करने के लिए केंद्र सरकार की योजना में प्रदेश से कितने शहरों का चयन किया गया है? भिक्षावृत्ति मुक्त भारत का लक्ष्य पूरा करने के लिए केंद्र सरकार की योजना में प्रदेश के कितने शहरों का चयन है? तो दो शहरों का चयन किया गया है साथियों, जैसलमेर और उदयपुर का। किसका? अपने जैसलमेर का और उदयपुर का। जैसलमेर और उदयपुर का चयन किया गया है, ये अपने को याद रखना है। जैसलमेर और उदयपुर का चयन किया गया है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के छठे संस्करण में राजस्थान कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर रहेगा साथियों राजस्थान पाँचवें स्थान पर है जो रहा है। इसके अंदर राजस्थान ने सैंतालीस पदक जीते हैं, जिसके अंदर सत्रह रजत हैं, सत्रह ही क्या है कांस्य आपके, और तेरह क्या है स्वर्ण। ये थोड़ा अपने को याद रखना है, यानी सीधा सीधा सत्रह रजत, सत्रह कांस्य और तेरह स्वर्ण है। राजस्थान ने कुल सैंतालीस पदक जीते हैं और राजस्थान है जो पाँचवें स्थान पर रहा है, ये अपने को याद रखना है। प्रधानमंत्री मोदी की ओर से घोषित सर्वोदय योजना के प्रथम चरण के लिए प्रदेश के कितने जिलों को है जो चिन्हित किया गया है? तो आंसर रहेगा साथियों तीन जिले हैं उनको चिन्हित किया गया है। वो कौन कौन से हैं? तो साथियों आंसर तो हो जाएगा आपका तीन। वो अपने बात करें कौन सा है तो एक तो हो जाएगा अपने जयपुर हो जाएगा, और हो जाएगा सीकर हो जाएगा, और हो जाएगा जोधपुर। ये तीन जो जिले हैं इनको साथियों पीएम मोदी के द्वारा घोषित सर्वोदय योजना के लिए अपने राजस्थान से चिन्हित किया गया है। तो आपसे मान लीजिएगा कि अगले जो भी प्रतियोगिता परीक्षा साल 2024 के अंदर होनी है उसमें यह क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। भारत के कपड़ा मंत्रालय के द्वारा प्रदेश के किस जिले में वन भारत साड़ी वॉकथॉन का आयोजन किया जाएगा? भारत के कपड़ा मंत्रालय के द्वारा प्रदेश के किस जिले के अंदर वन भारत साड़ी वॉकथॉन का आयोजन किया जाएगा? तो आंसर है साथियों कोटा के अंदर इसका आयोजन किया जाएगा। कहां पर है? कोटा के अंदर इसका आयोजन किया जाएगा। चार फरवरी को इसका आयोजन किया जाएगा और करीब दो किलोमीटर लंबी ये वॉकथॉन रहने वाली है, ये भी अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि यशस्वी सरपंच अभियान की शुरुआत किसने की है? ये एक जो नई योजना चलाई है साथियों, योजना क्या है, एक नवाचार मान लीजिएगा, यशस्वी सरपंच अभियान किसके द्वारा शुरू की गई है? तो अल्ट्राटेक सीमेंट वह राजस्थान पत्रिका के द्वारा। किसके द्वारा? अल्ट्राटेक सीमेंट व राजस्थान पत्रिका के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। इकतीस जनवरी से इसकी शुरुआत हुई है। प्रदेश में आईआईटी की तर्ज पर राजस्थान प्रौद्योगिक संस्थान आरआईटी शुरू करने के लिए राजस्थान सरकार ने प्रोटोकॉल तैयार करने के लिए किसकी अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया है? तो प्रोफेसर साथियों जो अजय कुमार शर्मा है, कौन है? प्रोफेसर अजय कुमार शर्मा की अध्यक्षता में किया गया है। ये साथियों जो एमबीएम विश्वविद्यालय है उनके कुलपति हैं जोधपुर के अंदर, ये थोड़ा अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि महाराष्ट्र में हुई पैंतीसवीं फेडरेशन कप हेडबॉल चैंपियनशिप के अंदर राजस्थान की महिला टीम ने कौन सा पदक जीता? तो साथियों रजत पदक। कौन सा पदक जीता है? राजस्थान की महिला टीम ने रजत पदक जीता है। और फाइनल मुकाबला इंडियन रेलवे के साथ खेला गया था, जिसमें इंडियन रेलवे ने साथियों छब्बीस चौदह के अंतर से अपनी टीम को हरा दिया था। रेस वॉकिंग चैंपियनशिप में सीनियर कैटेगरी के अंदर प्रदेश की पूजा कुमारी ने कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने भी साथियों कौन सा रजत पदक जीता है। किसने? पूजा कुमारी जी हैं, इन्होंने रेस वॉकिंग चैंपियनशिप के अंदर सीनियर कैटेगरी के अंदर। तो प्रतियोगिता का आयोजन तीस से इकतीस जनवरी को चंडीगढ़ के अंदर किया गया था, ये भी थोड़ा याद रखिएगा।
अगले क्वेश्चन पर बात करें, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने चिकित्सा विभाग के द्वारा संचालित जनता क्लिनिक का नाम परिवर्तन कर क्या कर दिया है? तो आंसर है शहरी आयुष्मान आरोग्य मंदिर कर दिया है। क्या कर दिया है? शहरी आयुष्मान आरोग्य मंदिर है जो कर दिया है। अगला क्वेश्चन है कि तीन से आठ फरवरी तक आत्मनिर्भर भारत उत्सव प्रदर्शनी का आयोजन प्रदेश के किस जिले में किया जाएगा? तो आंसर है साथियों कोटा के अंदर इसका आयोजन है जो किया जा रहा है। हाल ही में जारी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की वर्ष 2022-23 की पंचायती राज संस्थाओं की वित्त रिपोर्ट के अनुसार पंचायत पर खर्च करने के मामले में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो राजस्थान साथियों छठे स्थान पर है। राजस्थान कौन से स्थान पर है? तो साथियों राजस्थान है जो छठे स्थान पर है। तो साथियों इस सेशन के अंदर अपने वीकली करंट अफेयर्स के जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे थे 28 जनवरी से लेकर 3 फरवरी तक, वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जा सकते हैं उस पर भी जानकारी साझा की है। सेशन आपको पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने।